Welcome back guys, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं आज के इस सेशन में गाइज। और जैसा कि आप सभी जान रहे हैं कि आपका एग्जाम जो है गाइज 28 तारीख और 4 फरवरी दो डेट में तय है गाइज। और 28 तारीख का जिनका जिनका एग्जाम है गाइज उनका एडमिट कार्ड भी डाउनलोड हो रहा है, ये आप सभी जान रहे हैं। और मेरी शुभकामनाएं आप लोगों के साथ है गाइज कि इस एग्ज़ाम को अच्छी तरह से तैयारी करके आप लोग क्रैक करें और अपनी सिलेक्शन को सुनिश्चित करें गाइज। उसी को ध्यान में रखते हुए हाँ डेली बेसिस पे मैं आप लोग को jharkhand gk का ये 40 प्रश्न आप लोग के बीच में लेकर आता हूँ गाइज, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट रोल निभाएगी आप लोग को एग्जाम में गाइज। सभी के सभी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है और सेट आप जैसा कि देख पा रहे हैं गाइज सभी के सभी JSSC CGL बेस्ड है गाइज, है ना। तो चलिए बिना देरी किए हुए और गप सब ज़्यादा नहीं करेंगे गाइज, आज का सेशन स्टार्ट करेंगे क्योंकि 40 क्वेश्चन है और फटाफट रिवीजन भी करना है और आप लोग को समय भी किल्लत ना हो इसका भी मैं ध्यान रखूँगा। तो थोड़ा सा जो एमसीक्यूज होगा गाइज उसका जो भी अब प्रैक्टिस होगा थोड़ा फास्ट होगा गाइज। तो चलिए तैयार हो जाइए। आप लोग का पहला सवाल है क्वेश्चन नंबर 111 है, लातेहार, लोहरदगा, गुमला, रांची, रामगढ़ इन जिलों में खास क्या है? ऑप्शन ए इन सभी जिलों से कर्क रेखा गुजरती है। ऑप्शन बी इन जिलों की सीमाएं अन्य राज्यों से नहीं लगती है। ऑप्शन सी इन जिलों की सीमाएं अन्य राज्यों से लगती है। ऑप्शन डी इन जिलों में पर्याप्त औद्योगिक विकास हुआ है। तो बताइए सही आंसर क्या होना चाहिए, थोड़ा फास्ट कमेंट कीजिए गाइज। बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा option number A is the correct answer होगा। मिला लीजिएगा दोस्तों, ऑप्शन ए सही जवाब होगा। इन सभी जिलों से कर्क रेखा गुजरती है, यही खास है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। 112 नंबर क्वेश्चन है, राजमहल पहाड़ी क्षेत्र की नुकीली पहाड़ियों को किस स्थानीय नाम से जाना जाता है? Option A Tand, option B Don, option C Dongri, option D Tong Tongri. तो बताइए सही आंसर क्या होना चाहिए 112 का गाइज। बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा option number D is the correct answer हो दोस्तों। ऑप्शन डी सही जवाब होगा, टोंगरी के नाम से जाना जाता है स्थानीय नाम में, है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। 113 नंबर क्वेश्चन है, इनमें इनमें से कौन सा झारखंड का दूसरा ऊंचा जलप्रपात है? पहला तो आप सभी जानते हैं गाइज, लेकिन दूसरा पूछा गया है। ऑप्शन ए लोध या बूढ़ाघाट, ऑप्शन बी जौनहा या ऑप्शन सी हुंडरू या ऑप्शन डी पंचघाघ। क्वेश्चन घुमा दिया है गाइज। 113 नंबर क्वेश्चन बिल्कुल करेक्ट करेक्ट आंसर होगा गाइज। और दूसरा जो है ऑप्शन नंबर सी हुंडरू जलप्रपात, है ना। हुंडरू वाटरफॉल ये दूसरा ऊंचा जलप्रपात है झारखंड का। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, पहला तो आप लोग जानते हैं ऑप्शन ए होगा लोध या बूढ़ाघाट जलप्रपात। चलिए अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 114 है, निम्न में से कौन सा अभ्यारण्य प्रवासी पक्षियों के लिए प्रसिद्ध है? ऑप्शन ए तिलैया पक्षी विहार, ऑप्शन बी चंद्रपुरा पक्षी विहार, ऑप्शन सी उधवा पक्षी विहार, ऑप्शन डी इचाक पक्षी इचाकगढ़ पक्षी विहार। तो बताइए सही आंसर क्या होना चाहिए 114 का गाइस।
बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा गाइज, मिला लीजिएगा, option number C is the correct answer हो जाएगा, उधवा पक्षी विहार। उधवा पक्षी विहार एक ऐसा आ, आपका क्या है गाइज, अभ्यारण्य है जो प्रवासी पक्षियों के लिए प्रसिद्ध है, याद रखिएगा, झारखंड का फेमस है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं गाइस। क्वेश्चन नंबर 115 है, मयूराक्षी परियोजना के तहत निर्मित मसानजोर बांध को किस अन्य नाम से भी जाना जाता है? ऑप्शन ए अमेरिका बांध, ऑप्शन बी कनाडा बांध, ऑप्शन सी ब्रिटेन बांध या ऑप्शन डी रूस का बांध। तो बताइए सही आंसर क्या होना चाहिए 115 का? बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा option number B is the correct answer होगा, ऑप्शन बी सही जवाब होगा कनाडा बांध। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। 116 नंबर क्वेश्चन है, धारवाड़ क्रम की चट्टानों का मूल विस्तार झारखंड के किस क्षेत्र में हुआ है? ऑप्शन ए पलामू प्रमंडल, option B Santhal Pargana, option C उत्तरी छोटा नागपुर, ऑप्शन डी कोल्हान। तो बताइए सही आंसर क्या होना चाहिए 116 का गाइज? बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा option number D is the correct answer दोस्तों, ऑप्शन डी सही आंसर हो जाएगा, है ना, कोल्हान क्षेत्र में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 117 है गाइज। इस टाइप के क्वेश्चन बेहद आप लोगों को पूछा जाएंगे, क्या कि JSSC CGL जो है ग्रेजुएट लेवल का है गाइज, याद रखिएगा, है ना। सूची वन को सूची टू से सुमेलित करना है, एक तरफ चट्टान है एक तरफ अयस्क है। और ए में है गाइज धारवाड़ लोह अयस्क से संबंधित है, आर्कियन बॉक्साइट से संबंधित है, राजमहल ट्रेप ग्रेनाइट से संबंधित है, विंध्य बलुआ पत्थर से। तो बताइए सही आंसर जो होगा क्या होगा गाइज, इसका आंसर आप लोगों को कूट में देना है गाइज, जैसा कि आप सभी देख पा रहे हैं। तो बताइए सही आंसर क्या होना चाहिए 117 का गाइज, पकड़िए सही आंसर क्या होना चाहिए जी, बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा 117 का बी नंबर आंसर सही होगा, ऑप्शन बी सही जवाब होगा, ठीक है, ऑप्शन बी सही जवाब। पहला का होगा तीसरा, यानी धारवाड़ जो है ग्रेनाइट, ग्रेनाइट धारवाड़ की चट्टानों में ग्रेनाइट पाया जाता है। उसके बाद हो गया आपका गाइज आर्कियन जो होगा पहला हो जा हो जाएगा, आर्कियन जो है आर्कियन चट्टानों में लोहा अयस्क पाया जाता है। राजमहल ट्रेप, राजमहल ट्रेप जो हो गया वो आपका बॉक्साइट पाया जाता है, और बिंद जो है वो बलुआ पत्थर पाया जाता है बिंद में, ठीक है। तो ये बिंद चट्टानों में बलुआ पत्थर पाया जाता है। तो ये सही आंसर हो जाएगा guys, option number B is the correct answer हो जाएगा। I hope आप लोगों ने सम, पूरी तरह से ये क्वेश्चन जो है समझ गया होगा। इस टाइप के बेहद क्वेश्चन मोस्टली क्वेश्चन जो है रहेंगे गाइज, है ना, क्या कि ग्रेजुएट लेवल का एग्जाम है। चलिए 118 नंबर क्वेश्चन है, निम्न में से किस शासक ने झारखंड के सभी बौद्ध केंद्रों को नष्ट कर दिया तथा हिंदू धर्म महत्ता स्थापित करने का प्रयास किया? Option A Ashoka, option B Harshvardhan, option C Shashank या ऑप्शन डी समुद्रगुप्त। बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है 118 का, बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा option number C is the correct answer को दोस्तों शशांक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। 119 नंबर क्वेश्चन है, किस आंदोलन के दौरान पहली बार गांधी का रांची आगमन हुआ था? पहली बार रांची आगमन हुआ था किस आंदोलन में? ऑप्शन ए असहयोग आंदोलन, option B Champaran Satyagraha, option C Kheda Satyagraha, option D सविनय अवज्ञा आंदोलन। तो बताइए सही आंसर क्या होना चाहिए 119 का?
बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा दोस्तों, चंपारण सत्याग्रह आंदोलन एक ऐसा आंदोलन था जो गांधी जी पहली बार रांची आए थे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 120 है गाइस, निम्न में से सत्य कथन को चुनाव करना है। कथन ए बोलता है मोहम्मद बिन तुगलक का सेनापति मलिक बया ने हजारीबाग क्षेत्र तक आक्रमण किया था। और कथन बी बोलता है तुगलक के काल में नागवंशी राजा हरिकर्ण था। कोर्ट में आंसर आप लोगों को देना है। ऑप्शन ए है केवल ए सत्य कथन है, ऑप्शन बी केवल बी सत्य कथन है, ऑप्शन सी दोनों कथन सत्य है, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो बताइए सही आंसर क्या होना चाहिए 120 का गाइज। बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा option number C is the correct answer होगा। ऑप्शन सी सही जवाब होगा, दोनों का दोनों कथन सही है। यानी मोहम्मद बिन तुगलक का सेनापति जो था मलिक बया था, जो हजारीबाग क्षेत्र तक आक्रमण किया था, और तुगलक काल में नागवंशी राजा जो था हरिकर्ण था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं गाइज। 121 नंबर क्वेश्चन है, झारखंड क्षेत्र में वैष्णव मत का प्रचार प्रसार किसने किया था? Option A Mirabai, option B Kalidas, option C Chaitanya Mahaprabhu, option D तीनों मिलकर। बताइए सही आंसर क्या आना चाहिए एक सौ इक्कीस, एक सौ इक्कीस का गाइज। बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा guys, option number C is the correct answer होगा। ऑप्शन सी सही जवाब होगा, मिला लीजिएगा चैतन्य महाप्रभु। चैतन्य महाप्रभु का श्रेय जो जाता है वैष्णव मत का प्रचार प्रसार झारखंड क्षेत्र में इन्होंने ही किया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। 122 नंबर क्वेश्चन है, झारखंड में आदिवासी निम्नलिखित में से किस पौराणिक पात्र की पूजा करने पर शांति हेतु आग्रह करते हैं? Option A Mahishasura, option B Ravan, option C Bali Chakravarti, option D Vibhishan. बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है 122 नंबर क्वेश्चन। बिल्कुल करेक्ट आंसर है दोस्तों, option number C is the correct answer होगा, बलि चक्रवर्ती की। ठीक है, बलि चक्रवर्ती का ये करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। एक सौ तेईस नंबर क्वेश्चन है, सिंगबोंगा के अतिरिक्त कोल जनजाति में निम्न में से किस देवी देवताओं की पूजा की जाती है? सिंगबोंगा के अतिरिक्त कोल जनजाति में और किस देवी देवता की पूजा की जाती है? आप आप लोगों को कमेंट करना है कमेंट बॉक्स में आंसर गाइज। ऑप्शन है ऑप्शन ए शंकर भगवान, option B Bajrangbali, option C Durga एवं काली, ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। तो बताइए सही आंसर क्या होना चाहिए 123 का। बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा दोस्तों, option number D is the correct answer होगा। ऑप्शन डी सही जवाब होगा, उपरोक्त सभी। शंकर भगवान का भी पूजा किया जाता है, बजरंगबली का भी पूजा किया जाता है, दुर्गा काली का भी पूजा, पूजा किया जाता है कोल जनजाति में, ठीक है, सिंगबोंगा के अतिरिक्त। चलिए 124 नंबर क्वेश्चन है, गायब होता हुआ देश उपन्यास के लेखक कौन है? मोस्ट वीवीआई क्वेश्चन गाइज, एकदम वीवीआई कर लीजिएगा। Option A Nirmala Putul, option B Rajat Verma, option C Shravan Kumar Goswami, option D Narendra. तो बताइए सही आंसर क्या होना चाहिए 124 का। बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा option number D is the correct answer होगा, ऑप्शन डी सही जवाब होगा दोस्तों।
ठीक है, 124 का जो सही जवाब होगा option number D, option number D is the correct answer होगा, मिला लीजिएगा। गायब होता हुआ उपन्यास के लेखक जो हैं वो आपका रणेंद्र जी है। बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है, पुस्तक से रहेंगे सवाल आप लोग को। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 125 है गाइज, माल्तो भाषा का संबंध इनमें से किस भाषा परिवार से है? मोस्ट वीवीआई है, जनजातीय भाषा से सवाल रहेंगे, एक क्वेश्चन रहेगा आपका। Option A Mongoloid, option B Indo Aryan, option C Austro Asiatic, option D Dravid. तो बताइए सही आंसर क्या होना चाहिए दोस्तों? बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा option number D is the correct answer हो जाएगा। ठीक है, जनजातीय भाषा से एक सवाल रहेंगे गाइज, ये कंफर्म है। ठीक है, तो मालतो भाषा का जो संबंध है वो द्रविड़ भाषा परिवार से है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है 126 नंबर क्वेश्चन, इनमें से किस व्यक्ति को उनके नाटक राही रावण काना हेतु साहित्य अकादमी पुरस्कार प्राप्त हो चुका है? मोस्ट वीवीआई क्वेश्चन, एक करंट अफेयर्स का सवाल है। Option A Bhola Soren, Bhogla Soren, option B है डोमन साहू समीर, ऑप्शन सी है रघुनाथ मुर्मू, या ऑप्शन डी भुजुंग टुडू। तो बताइए सही आंसर क्या होना चाहिए 126 का दोस्तों? बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा दोस्तों option number A is the correct answer हो जाएगा, ऑप्शन ए सही जवाब होगा, मिला लीजिएगा। 126 का जो सही आंसर होगा option number A Bhogla Soren. ठीक है, भोगला सोरेन को जो है राही रावण काना हेतु साहित्य अकादमी पुरस्कार प्राप्त हो चुका है गाइज। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 127 है गाइज, निम्न में से कौन सा जिला खूंटी से सीमा नहीं बनाती है? Option A Gumla, option B Simdega, option C Paschim Singhbhum, option D Seraikela Kharsawan. तो सही आंसर कमेंट करने का प्रयास जरूर कीजिएगा दोस्तों 127 का बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा option number D is the correct answer होगा दोस्तों, ऑप्शन डी सही जवाब होगा सरायकेला खरसावां। ठीक है, सलाय सरायकेला खरसावां एक ऐसा आपका जिला है गाइस झारखंड का जो खूंटी से सीमा नहीं बनाती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 128, मैप से सवाल आ गया ना गाइस, इसलिए या, याद रखिएगा झारखंड का मैप्स पे एक सवाल रहेगा। 128 नंबर क्वेश्चन है, किस खनिज का उत्पादक झारखंड राज्य में होता है? ऑप्शन ए यूरेनियम एवं पायराइट, ऑप्शन बी कोयला एवं अभ्रक, ऑप्शन सी कोयला एवं बॉक्साइट, ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। तो बताइए, बहुत इजी सवाल है गाइस, खान खनिज आप लोग टॉपिक अगर पढ़े होंगे तो बहुत इजी पूर्वक इसका आंसर आप कमेंट कर पाइएगा। बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा option number D is the correct answer होगा, ऑप्शन डी सही जवाब होगा उपरोक्त में से इनका आंसर है ना। सभी के सभी अयस्क यहाँ मौजूद है, जितने भी खनिज है मिनरल्स है यहाँ पाए जाते हैं, जितना भी ऑप्शन दिया गया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के पढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर एक सौ उनतीस है दोस्तों, निम्न में से सुमेलित युग्म का चयन करने हैं, जो सही सुमेलित है उसका चयन करना है आप लोग का। ऑप्शन ए है फेल्स, देखिए एक तरफ खनिज है, झारखंड का देश में स्थान है, तो फेल्सपार में झारखंड का केवा स्थान है आठवां, ऑप्शन बी है चाइना क्ले में छठा, ऑप्शन सी है फायर क्ले में तीसरा, ऑप्शन डी में ग्रेनाइट में चौथा। तो बताइए कौन सा सही सुमेलित है? एक सौ उनतीस नंबर क्वेश्चन बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, option number B is the correct answer हो जाएगा, ऑप्शन बी सही जवाब होगा यहाँ में से केवल, बात बाकी जो है फॉल्स है गाइस। चाइना क्ले में जो है झारखंड का देश में छठा स्थान है, चाइना क्ले जो चाइना का पोट आता है ना गाइस, बर्तन वो। चलिए अगला सवाल की ओर बढ़ते हैं, 130 नंबर क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है गाइस। अब दूसरा टाइप से क्वेश्चन पूछता है, एक बार आप लोग देख चुके हैं सुमेलित वाला पूछा है, अब नहीं वाला पूछ रहा है। ये ट्रेंडिंग है गाइस, एकदम ट्रेंडिंग क्वेश्चन है, एकदम बहुत अच्छा पैटर्न है। जैसे सी यानी ग्रेजुएट लेवल का एग्जाम है, ये बहुत अच्छा ट्रेंडिंग है, इस टाइप का सवाल आप लोग को देखने को मिलेंगे। चलिए 130 नंबर क्वेश्चन है कि कौन सा सुमेलित नहीं है। Option A Bharat Westfalia limited Dhurwa स्थान में है, ऑप्शन बी है हिंदुस्तान स्टील लिमिटेड धनबाद में है, option C Indian tube company limited Jamshedpur में है, option D Asian refractories limited Bokaro में है। तो बताइए इनमें से कौन सा सुमेलित नहीं है? 130 का बिल्कुल करेक्ट आंसर है, option number A is the correct answer को दोस्तों, ऑप्शन ए सही जवाब। भारत वेस्टफालिया लिमिटेड ये धुरुआ में नहीं है, यही आपका गलत है गाइस। बाद बाकी तीन ऑप्शन आपका सही है, हिंदुस्तान स्टील लिमिटेड धनबाद में है, इंडी, Indian tube company limited Jamshedpur में है और एशियन रिफ्रैक्टरीज लिमिटेड आपका बोकारो में है, ये सही है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के बढ़ते हैं, 131 नंबर क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा उद्योग निजी समूह में नहीं है? Option A Brahmaputra Metallics, option B है इंडो आसाई, ऑप्शन सी है सेल रिफ्रैक्टरीज, ऑप्शन डी है अलाइड रिफ्रैक्टरीज। तो बताइए कि इनमें से कौन सा उद्योग निजी समूह में नहीं आता है? 131 नंबर क्वेश्चन बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा, option number C is the correct answer होगा, सेल रिफ्रैक्टरीज। ये आपका निजी समूह में नहीं आता बल्कि एक गवर्नमेंट का, सरकार का है। चलिए अगला सवाल की ओर बढ़ते हैं गाइस, 132 नंबर क्वेश्चन, झारखंड आर्थिक सर्वेक्षण 2019-20 के अनुसार झारखंड राज्य में भारत के कुल रेशम उत्पादन का लगभग कितना प्रतिशत उत्पादित किया जाता है? ऑप्शन ए चौबीस प्रतिशत, ऑप्शन बी चौवन प्रतिशत, ऑप्शन सी छिहत्तर प्रतिशत या ऑप्शन डी छियानवे प्रतिशत। ये क्वेश्चन आपका बहुत इंपॉर्टेंट है, आंकड़ा से भी सवाल रहेंगे, याद रखिएगा। 132 नंबर क्वेश्चन बताइए सही आंसर क्या होना चाहिए? बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा, रेशम उत्पाद में 2019-20 में कितना है? छिहत्तर प्रतिशत है, छिहत्तर प्रतिशत उत्पादन हो हुआ है 2019-20 के झारखंड आर्थिक सर्वेक्षण रिपोर्ट के अनुसार। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं गाइस, क्वेश्चन नंबर 133 है, मुंडा विद्रोह के बारे में निम्न में से कौन सा कथन सत्य है गाइस। इस टाइप का ट्रेंडिंग क्वेश्चन है, मैं बार बार आप लोगों से रिपीट कर रहा हूँ, आग्रह कर रहा हूँ कि भाई इस टाइप से क्वेश्चन रहेंगे जैसे CGL ग्रेजुएट लेवल का एग्जाम है। चलिए ऑप्शन ए है सत्रह सौ तिरानवे ईस्वी में बोंडू एवं राय क्षेत्र में मुंडाओं द्वारा विद्रोह किया गया था। ऑप्शन बी है इस विद्रोह का कारण जमींदारों द्वारा नागवंशी राजाओं की अधीनस्थता को अस्वीकार करना था। ऑप्शन सी है यह विद्रोह विष्णु मानकी के नेतृत्व में संचालित तमाड़ विद्रोह का विस्तार था। ऑप्शन डी है उपरोक्त सभी कथन सत्य है। तो बताइए सही आंसर क्या होना चाहिए 133 का। बिल्कुल करेक्ट आंसर है दोस्तों, मिला लीजिएगा option number D is the correct answer होगा। ऑप्शन डी सही आंसर होगा दोस्तों, मिला लीजिएगा 133 का जो सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी। जितने भी मिंडा मुंडा विद्रोह से यहाँ कथन कहे गए हैं सभी के सभी सत्य हैं, ठीक है, इसलिए option D is the correct answer हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 34 है दोस्तों, 1807 ईस्वी में तमाड़ के मुंडा विद्रोह का नेतृत्व किसने किया था? Option A Dukhan Manki, option B Vishnu Manki, option C Mauji Manki, option D Bindrai Manki. तो बताइए सही आंसर क्या होना चाहिए 134 का दोस्तों। थोड़ा फास्ट मैं बार बार बोल रहा हूँ, आप लोग का समय भी बचा दूंगा गाइज और रिवीजन भी फटाफटा करवा दूंगा, है ना, क्योंकि समय आप लोग के पास बहुत कम है। जी बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा दोस्तों, option number A is the correct answer हो जाएगा। जिन्होंने भी आंसर किया है ए, उनका सही आंसर हो जाएगा। दुखनी मानकी मुंडा विद्रोह का नेतृत्व किया था तमाड़ क्षेत्र में 1807 में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को बढ़ते हैं गाइज। 135 नंबर क्वेश्चन है, चांद तथा भैरव को किस स्थान पर अंग्रेजों ने गोली मार दी थी? चांद तथा भैरव को, option A Surguja, option B Barhet, option C Bhagalpur, option D Ranchi. तो बताइए सही आंसर क्या होना चाहिए। बहुत ईजी सवाल है गाइज, डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा हुआ है। बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा option number B is the correct answer हो जाएगा बढ़ेत में, बढ़ेत स्थान में चांद और भैरव को गोली मार दिया गया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। 136 नंबर क्वेश्चन है, बिरसा मुंडा की मृत्यु किस तिथि को हुई थी? मोस्ट वीवीआई क्वेश्चन है। ऑप्शन ए 3 मार्च 1900 को, ऑप्शन बी 5 अप्रैल 1900 को, ऑप्शन सी 7 मई 1900 को, ऑप्शन डी 9 जून 1900 को। तो बताइए सही आंसर क्या आना चाहिए दोस्तों। ये तो बहुत इजी सवाल है, कमेंट आप लोग कर देना चाहिए था। जी बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा option number D is the correct answer होगा। 9 जून 1900 को बिरसा मुंडा की मृत्यु तिथि है गाइज। चलिए अगला सवाल है 133 नंबर क्वेश्चन, सहाय योजना किससे संबंधित है? मोस्ट वीवीआई है, करंट अफेयर का सवाल है। ऑप्शन ए खेल, ऑप्शन बी शिक्षा, ऑप्शन सी बाल विकास या ऑप्शन डी पर्यटन। तो बताइए सही आंसर क्या है गाइज। और आज जो है हमारा राष्ट्रीय पर्यटन दिवस है गाइज, ध्यान रखिएगा आज का डेट 25 जनवरी।
बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा option number A is the correct answer होगा दोस्तों, खेल से है, सहाय योजना है खेल से संबंधित है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है एक सौ अड़तीस नंबर क्वेश्चन, झारखंड पर्यटन नीति 2020 के तहत राज्य में कितने पर्यटन हॉटस्पॉट की पहचान की गई है? झारखंड पर्यटन नीति 2020 के तहत बताइए। ऑप्शन ए 60, ऑप्शन बी 80, ऑप्शन सी 120, ऑप्शन डी 130। बताइए सही आंसर क्या होना चाहिए एक सौ अड़तीस का गाइज? बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा option number D is the correct answer होगा 130। 130 ऐसे स्थान है झारखंड का जो पर्यटन हॉटस्पॉट की पहचान करी गई है गाइज। चलिए अगला सवाल है गाइज एक सौ उनचालीस नंबर क्वेश्चन है, दीदी बाड़ी योजना किससे संबंधित है? मोस्ट वीवीआई क्वेश्चन है गाइज। ऑप्शन ए शिक्षा, ऑप्शन बी बाल विकास, ऑप्शन सी कुपोषण, ऑप्शन डी शहरीकरण। तो बताइए सही आंसर क्या होना चाहिए एक सौ उनचालीस का दोस्तों? बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा option number C is the option C is the correct answer हो जाएगा। दीदी बाड़ी योजना कुपोषण से आ, कुपोषण से संबंधित है गाइज, याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन 140 है, राज्य स्तरीय पुनर्स्थापना एवं पुनर्वास परिषद का अध्यक्ष कौन होगा? राज्य स्तरीय का जो पुनर्स्थापना, डिस्प्लेसमेंट और पुनर्वास परिषद का जो है गाइज अध्यक्ष कौन होगा? ऑप्शन ए राज्य के मुख्य सचिव, ऑप्शन बी उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश, ऑप्शन सी मुख्यमंत्री, ऑप्शन डी राज्यपाल। बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है ये भी 140 का गाइज। बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा option number C is the correct answer होगा। कौन होगा? मुख्यमंत्री, राज्य के मुख्यमंत्री। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के बढ़ते हैं, एक सौ इकतालीस नंबर क्वेश्चन है, निम्न में से असत्य कथन का चुनाव करना है। मैं बार बार बोल रहे हैं इस टाइप का ट्रेंडिंग क्वेश्चन है गाइस। कथन ए है सुधीर तिर्की, सुधीर तिर्की का संबंध तीरंदाजी खेल से है, और कथन बी है बिरसा भगत का संबंध फुटबॉल खेल से है। आंसर आप लोगों को कूट में देना है गाइस। ऑप्शन ए है केवल ए कथन सही है, ऑप्शन बी केवल बी कथन सही है, ऑप्शन सी दोनों कथन सही है, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो बताइए सही आंसर क्या होना चाहिए एक सौ इकतालीस का? जी बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा option number C is the correct answer होगा। ऑप्शन सी सही जवाब होगा दोस्तों, दोनों, ठीक है, दोनों कथन जो है असत्य है, दोनों का दोनों कथन असत्य है। सुधीर तिर्की का संबंध तीरंदाजी खेल से नहीं है और बिरसा भगत का संबंध फुटबॉल से नहीं है, ये दोनों कथन असत्य है गाइस। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। 142 नंबर क्वेश्चन है, मोहन आहूजा इंडोर स्टेडियम राज्य के किस शहर में अवस्थित है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Option A Medininagar, option B Jamshedpur, option C Dumka, option D Hazaribagh. बताइए सही आंसर क्या होना चाहिए? ये इंपॉर्टेंट जो प्लेस है स्टेडियम गाइज झारखंड का, जरूर सवाल रहेगा, डायरेक्ट क्वेश्चन आप लोगों से पूछ लिया जाएगा। जी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा option number B is the correct answer होगा, जमशेदपुर में स्थित है मोहन आहूजा इंडोर स्टेडियम। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 143 है गाइज, मैथिली भाषा में साहित्य अकादमी पुरस्कार 2022 किसे दिया गया है? ऑप्शन ए कृति नारायण मिश्र को, ऑप्शन बी अजित आजाद को, ऑप्शन सी पंकज झा को, ऑप्शन डी जगदीश प्रसाद मंडल को। तो बताइए सही आंसर क्या होना चाहिए कि मैथिली भाषा में साहित्य अकादमी पुरस्कार 2022 से किसे सम्मानित किया गया है?
143 नंबर क्वेश्चन, जी बिल्कुल करेक्ट आंसर दोस्तों, option number B is the correct answer होगा, अजीत आजाद को। अजीत आजाद को साहित्य अकादमी पुरस्कार 2022 मैथिली भाषा का दिया गया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के बढ़ते हैं। 144 नंबर क्वेश्चन है गाइस आप लोग के बीच में, निम्न में से कौन सा पर्यटन स्थल हजारीबाग जिले में स्थित नहीं है? ऑप्शन ए हजारीबाग अभ्यारण्य, option B Suryakund, option C इसको, इसको पॉइंटिंग, ऑप्शन डी बेतला उद्यान। तो बताइए कहाँ कौन सा आंसर सही नहीं होगा? 144 नंबर क्वेश्चन का सही आंसर बताइए गाइस। बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा option number D is the correct answer, Betla उद्यान जो है ये लातेहार में है, है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के बढ़ते हैं। 145 नंबर क्वेश्चन है, एक स्टेशन एक उत्पाद योजना के पांचवें चरण में रांची को भारत में कौन सा स्थान मिला है? ऑप्शन ए पहला, ऑप्शन बी दूसरा, ऑप्शन सी तीसरा, ऑप्शन डी चौथा। बताइए सही आंसर क्या होना चाहिए 145 का? बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा guys, option number B is the correct answer हो जाएगा, दूसरा सब दूसरा स्थान मिला है, ठीक है। एक स्टेशन एक उत्पाद पांचवें चरण में रांची को दूसरा स्थान प्राप्त हुआ है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर पढ़ते हैं। 146 नंबर क्वेश्चन है, वसुधा ऐप किस क्षेत्र से संबंधित है दोस्तों? वसुधा ऐप किस क्षेत्र से संबंधित है? ऑप्शन ए शिक्षा, ऑप्शन बी कुपोषण, ऑप्शन सी भूमि, ऑप्शन डी छात्रवृत्ति। बताइए सही आंसर क्या होना चाहिए 146 का? बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा guys, option number C is the correct answer हो जाएगा। वसु के नाम से पता जाता है कि भूमि का पर्यायवाची शब्द है, तो भूमि से ही रिलेटेड होगा गाइस। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है 147, नीति आयोग की रिपोर्ट के अनुसार सर्वाधिक गरीबी वाला जिला कौन सा रहा झारखंड का? Option A Sahibganj, option B Godda, option C Pakur या ऑप्शन डी पश्चिमी सिंहभूम। मोस्ट वीवीआई क्वेश्चन, बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा option number C is the correct answer होगा पाकुड़। नीति आयोग के द्वारा जो है रिपोर्ट जारी कर दिया गया है और झारखंड का पाकुड़ ऐसा ऐसा डिस्ट्रिक्ट है जो सबसे गरीबी वाला क्षेत्र घोषित हो चुका है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है 148 नंबर क्वेश्चन, झारखंड का पहला बायो सीएनजी प्लांट कहां स्थापित किया जा रहा है? झारखंड का पहला bio CNG plant, most VVI question है, सबसे पहले तो कर लीजिए आप लोग। Option A Ranchi, option B Jamshedpur, option C Bokaro, option D Hazaribagh. बताइए सही आंसर क्या होना चाहिए? बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा दोस्तों option number B is the correct answer होगा, जमशेदपुर में पहला बायो सीएनजी प्लांट, ठीक है, याद रखिएगा झारखंड में कहां बनने वाला है? जमशेदपुर में। चलिए 140 नंबर क्वेश्चन है गाइस, 149 यानी एक सौ उनचास नंबर क्वेश्चन है, किसे राष्ट्रीय पावर लिफ्टिंग चैंपियनशिप का स्ट्रॉन्गेस्ट वुमेन के खिताब से नवाजा किया है? मोस्ट वीवीआई क्वेश्चन, राष्ट्रीय पावर लिफ्टिंग चैंपियनशिप का स्ट्रॉन्गेस्ट वुमेन का खिताब किसे दिया गया? Option A Salima Tete, option B Nikki Oraon, option C Hema Kumari या ऑप्शन डी दीपिका को। तो बताइए सही आंसर क्या होना चाहिए दोस्तों?
बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा option number C is the correct answer होगा, हेमा कुमारी को राष्ट्रीय पावर लिफ्टिंग चैंपियनशिप में स्ट्रॉन्गेस्ट ह्यूमन का जो खिताब मिला है वो हेमा कुमारी को मिला है, ठीक है। मोस्ट वीआई क्वेश्चन है, खेल खिलाड़ी से सवाल रहेंगे। चलिए डेढ़ सौवां क्वेश्चन नंबर है गाइज और 150 नंबर क्वेश्चन, और आज का हमारा लास्ट सवाल है। जैसा कि आप लोग को हर एक सेशन में jharkhand gk का 40 क्वेश्चन का प्रैक्टिस करवाया जाता है गाइज, और वो भी मोस्ट वीवीआई क्वेश्चन है, ठीक है। आज का हमारा लास्ट सवाल है, झारखंड सरकार द्वारा संचालित ज्ञानोदय योजना का उद्देश्य क्या रहा है? ऑप्शन ए स्कूली शिक्षा में सुधार करना, ऑप्शन बी ड्रॉप आउट दर को कम करना, ऑप्शन सी बालिका शिक्षा को प्रोत्साहित करना, ऑप्शन डी विद्यालय की अवसंरचना का पुनर्निर्माण करना। तो बताइए सही आंसर क्या होना चाहिए दोस्तों? बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा option number A is the correct answer हो जाएगा। स्कूली शिक्षा में सुधार करना ये ज्ञानोदय योजना का मुख्य उद्देश्य है, जो झारखंड सरकार के द्वारा ये ऑपरेट किया, किया जा रहा है, ठीक है। तो ये ओवरऑल आज के सेशन में टॉप 40 क्वेश्चन रहेगा गाइज। मैं पूरी डैम श्योर हूँ कि यहाँ से आप लोग को सवाल बनेंगे, पैटर्न यही रहेगा गाइज। आप लोग बहुत अच्छा से बारीकी से इस सेट को देख के जाइएगा, एक बार में नहीं समझ में आए बार बार वीडियो को देखिएगा, जरूर देख के जाइएगा, ठीक है। I hope आप लोगों को लगा होगा गाइज, अच्छा लगा होगा तो दोस्तों के बीच में जरूर शेयर कीजिएगा, एक दूसरे का हेल्प करते चलिएगा, ताकि साथ साथ में आपके बदौलत गाइज, आपके हेल्प के बदौलत उनका भी सिलेक्शन हो सके, ठीक है। तो फिर मिलते हैं गाइज नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। जय हिंद, जय भारत दोस्तों।